हेलो बहनों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। सो बहनों, आज पोषण ट्रैकर की बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आई हूँ आप सभी के लिए। तो सबसे पहले आप सभी को प्ले स्टोर पे जाना है और अपना पोषण ट्रैकर अपडेट कर लेना है, क्योंकि पोषण ट्रैकर को अपडेट करने के बाद ही आप सभी को अपना पोषण ट्रैकर पूरी तरह से चेंज दिखेगा। तो हमारा पोषण ट्रैकर का जो भी कार्य था, कार्य तो वही है, लेकिन उसका करने का तरीका और उसका जो फ्रंट पेज था वो बिल्कुल पूरी तरह से चेंज हो गया है। तो इसलिए सबसे पहले आप सभी को पोषण ट्रैकर को अपडेट करना है। आप सभी को जाना है अपने प्ले स्टोर पे, वहाँ पे आप सभी को इस तरह का सर्चिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। आप वहाँ पे लिखेंगे पोषण ट्रैकर और पोषण ट्रैकर का हमारा नया वर्जन 18.1 आ गया है। तो यहाँ पे प्ले स्टोर पे सर्च करने पर आप पोषण ट्रैकर 18.1 भी लिख सकते हैं और सीधे पोषण ट्रैकर लिख के भी आप सभी को यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन दिखाई देगा। तो आप सभी इसे अपडेट करेंगे। और जिन भी बहनों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि पोषण ट्रैकर की सभी प्रकार की जानकारियाँ आपको समय समय पे मिल पाएंगी। और आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है, क्योंकि आप सभी को पोषण ट्रैकर का नया जो चेंज है वो किस तरह से देखने को मिलेगा, जब आप इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तभी आप सभी को पूरी अच्छी तरह से समझ में आ पाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं पोषण ट्रैकर हमारा अपडेट हो गया है और आप सभी को ओपन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से आप सभी ओपन कर लीजिएगा और सीधे अपने पोषण ट्रैकर पे जाके भी ओपन कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम पोषण ट्रैकर को यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसमें हम देख लेते हैं कि हमारी क्या नई अपडेट आई है। और यहाँ पे हमारी तीन महत्वपूर्ण अपडेट आई है और इनको हम अपने पोषण ट्रैकर के अंदर जाके देखेंगे। तो जैसे ही आप अपना पोषण ट्रैकर ओपन करते हैं तो आपका जो फ्रंट पेज था, daily tracking, beneficiary, growth monitoring, home visit, ये पूरा ऑप्शन आपको डिफरेंट दिखाई देगा। तो आप सभी लास्ट तक जरूर बनी रहे। और हमारा पोषण ट्रैकर का ये कौन सा वर्जन आया है, इससे पहले हमारा 18.0 वर्जन आया था। तो उस वर्जन को जानने के लिए आप सभी को यहाँ पे क्लिक करना होगा। तो इस तरह से आप अपनी डेली नई अपडेट चेक कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये 18.1 हमारा नया वर्जन है। तो ये हमारा 24 जनवरी को अपडेट हुआ है। तो चलिए आप सभी अपना पोषण ट्रैकर ओपन करेंगे। पोषण ट्रैकर ओपन करने के बाद आप सभी को इस तरह का पेज खुल कर आएगा। तो यहाँ पे पहले आप सभी को beneficiary, daily tracking, home visit के अलग ऑप्शन दिखाई देते, लेकिन अब से जब आप अपना पोषण ट्रैकर अपडेट करते हैं, अपडेट करने के बाद आप हर डेली आप सभी को इस तरह का पेज खुलकर आएगा। तो यहाँ पे आप सभी को बिल्कुल भी चेंज दिखाई दे रहा होगा। और इसमें हम सभी को किस तरह से beneficiary, home visit, growth monitoring, daily tracking वो किस तरह से कार्य करना है, तो आप सभी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
और यहाँ पे सबसे पहले आप सभी को इस तरह का बेनिफिशियरी दिखाई दे रहा है, ये आपका बेनिफिशियरी ऑप्शन है। तो जैसे आप इसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपकी गर्भवती स्तनपान जीरो से छः वर्ष के बच्चों का पूरा इस तरह से फोल्डर है। तो इससे अंदर आप इस तरह से ऐड कर सकते हैं और ग्रोथ मॉनिटरिंग कर सकते हैं। और फिर हमारा सेकंड ऑप्शन है डेली ट्रैकिंग और इसे क्लिक करेंगे। इसे क्लिक करने के बाद आपका इस तरह से यहाँ पे डेली ट्रैकिंग, आंगनबाड़ी केंद्र ओपन, अटेंडेंस और एक्टिविटियाँ दिखानी होती हैं। तो ये है हमारा डेली ट्रैकिंग का ऑप्शन। और थर्ड ऑप्शन है हमारा होम विजिट और इसे क्लिक करेंगे तो इस तरह से आप सभी यहाँ पे अपनी होम विजिट यानी गृह भ्रमण दर्शा सकते हैं। तो ये हमारा गृह भ्रमण का है। और फिर बैक जाएंगे, नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका है, है रजिस्टर करें लाभार्थी, यानी आप न्यू बेनिफिशियरी तो कोई लाभार्थी ऐड करने होते हैं तो आप इसमें क्लिक कीजिएगा और इसे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप सभी अपनी लाभार्थी ऐड कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन है हमारा सत्यापित आधार, ये हमारा आधार के लिए है। तो यहाँ से आप सभी अपना आधार वेरीफाई करते हैं। थर्ड ऑप्शन है हमारा माइग्रेट लाभार्थी, यानी किसी भी लाभार्थी को आपको ट्रांसफ़र करना है या भी गर्भवती से दात्री धात्री में ट्रांसफ़र करना है। और उसके बाद आता है हमारा यहाँ पे डैशबोर्ड, track your performance for the month. तो इस मंथ आपने अपने पोषण ट्रैकर में क्या क्या एक्टिविटियाँ की हैं, जो भी आपने कार्य किया है, तो यहाँ पे आपकी इस डैशबोर्ड में शो करेगा। तो इसे क्लिक करते हैं और इसे क्लिक करने के बाद आप सभी को इस तरह का पेज आएगा और यहाँ पे आप सभी को वो एक्टिविटियाँ दिखाई देंगे जो आपने इस मंथ कर रखी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप सभी का फर्स्ट में आंगनबाड़ी केंद्र ओपन क्लोज और attendance, morning snack, food activity और नीचे आता है आपका होम विजिट जो आपने होम विजिट करे होंगे और विजिट वाला ड्यू। उसके बाद नीचे जाएंगे और नीचे है ग्रोथ मॉनिटरिंग, उसके बाद है सैम एंड अंडरवेट चिल्ड्रन। तो इस तरह से आपकी जो भी मंथ में एक्टिविटी आपने की है इसमें दिखाई देगा। और इसके बाद हम होम पेज पे जाते तो इस तरह से ये थी हमारी आज की जानकारी और आशा करूंगी आप सभी को इस तरह से समझ में आ गया होगा। यदि आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने आंगनबाड़ी स्टाफ में सभी आंगनबाड़ी बहनों तक। और जो भी आंगनबाड़ी बहन पोषण ट्रैकर के इस चैनल पर नई है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप सभी को पोषण ट्रैकर से संबंधित जानकारियाँ समय समय पे मिल पाए। तो चलिए मैं मिलती हूँ आप सभी को अपने कल के नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।